हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज हम देखेंगे रुपे यूपीआई क्रेडिट कार्ड को Paytm app, PhonePe and Google Pay में कैसे लिंक करते हैं। दोस्तों आजकल Rupay Credit Card को बहुत लोग यूज़ करते हैं यूपीआई पेमेंट के लिए। सभी बैंक Rupay Credit Card भी प्रोवाइड करते हैं आजकल। Rupay credit card UPI app में लिंक करके आप यूपीआई पेमेंट कर सकते हैं। कोई भी मर्चेंट को यूपीआई पेमेंट कर सकते हैं डायरेक्ट क्रेडिट कार्ड से। एंड यहाँ पे चार्जेस भी नहीं लगता है, अप टू दो हज़ार रुपये तक कोई भी चार्जेस भी नहीं है। तो चलिए जानते हैं तीन मेजर यूपीआई ऐप यानी Paytm, PhonePe and Google Pay में Rupay Credit Card को कैसे लिंक करते हैं। तो पहले जानते हैं Paytm ऐप में Rupay Credit Card को कैसे लिंक करते हैं। पहले Paytm ऐप को ओपन कीजिए। ओपन होने के बाद ऊपर यहाँ पे प्रोफाइल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। प्रोफाइल में आपको link RuPay credit card on UPI का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए। तो अगर ये ऑप्शन यहाँ पे शो नहीं हो रहा है तो आप Paytm ऐप को प्ले स्टोर से अपडेट कीजिए। अपडेट करने के बाद ये ऑप्शन यहाँ पे प्रोफाइल में यहाँ पे शो हो जाएगा। फिर भी अगर ये ऑप्शन शो नहीं हो रहा है तो आप यूपीआई सेटिंग में जाके चेक कीजिए, यहाँ पे वहाँ पे भी आपको Credit card Link करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यूपीआई सेटिंग में यहाँ पे जो बैंक लिंक है इसके साइड में ही यहाँ पे Credit card Link करने का ऑप्शन है, तो इस पर भी आप क्लिक करके क्रेडिट कार्ड को लिंक कर सकते हैं या डायरेक्टली आप प्रोफाइल से ही क्रेडिट कार्ड को लिंक कर सकते हैं। जो bank RuPay UPI credit card payment facility provide करते हैं उन सभी बैंक का नाम यहाँ पे आ जाएगा। पहले बहुत कम बैंक का नाम यहाँ पे था, लेकिन अभी मैक्सिमम बैंक का नाम यहाँ पे है। जो भी बैंक अभी RuPay UPI credit card facility provide करते हैं उन सभी बैंक का नाम यहाँ पे अभी है। तो यहाँ पे जिस बैंक में आपका Rupay Credit Card है उसी बैंक को यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद कुछ टाइम प्रोसेस होगा एंड ऑटोमेटिक लिंक हो जाएगा आपका क्रेडिट कार्ड। आ, उसके बाद आप यूपीआई पिन क्रिएट करके ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। अगर आप पहली बार लिंक करते हैं तो यहाँ पे आपको यूपीआई यूपीआई पिन क्रिएट करना होगा। लिंक करने के बाद आपको यूपीआई पिन क्रिएट करना होगा। यूपीआई पिन क्रिएट करने के बाद आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। एंड दोस्तों यहाँ पे एक बात आपको याद रखना है, Paytm, PhonePe, Google Pay में जो मोबाइल नंबर लिंक है उसी मोबाइल नंबर क्रेडिट कार्ड के साथ लिंक होना चाहिए, नहीं तो क्रेडिट कार्ड यहाँ पे लिंक नहीं होगा। जैसे आप Paytm यूपीआई ऐप में बैंक को लिंक करते हैं उसी तरह यहाँ पे भी दोनों मोबाइल नंबर सेम होना चाहिए। क्रेडिट कार्ड का register mobile number and UPI UPI app का जो रजिस्टर मोबाइल नंबर दोनों सेम होना चाहिए। अगर अलग है तो यहाँ पे लिंक नहीं होगा। तो अभी जानते हैं Phone pe ऐप में Rupay Credit Card को कैसे लिंक करते हैं। तो पहले Phone pe ऐप को ओपन कीजिए। ओपन होने के बाद ऊपर प्रोफाइल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। तो प्रोफाइल एंड पेमेंट में RuPay credit card on UPI का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए।
देन ऐसा एक इंटरफेस आएगा। यहाँ पे ऐड न्यू कार्ड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। अगर आप पहले से ही कोई कार्ड लिंक है तो दूसरा कार्ड भी आप लिंक कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऐड न्यू के ऊपर क्लिक कीजिए। देन सभी बैंक का नाम यहाँ पे आ जाएगा। तो आप कोई भी बैंक को सिलेक्ट कीजिए। आपके पास जो भी बैंक का Rupay Credit Card है उसी बैंक को यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद ऑटोमेटिक आपका क्रेडिट कार्ड यहाँ पे लिंक हो जाएगा। दोस्तों अभी जानते हैं Google Pay ऐप में Rupay Credit Card को कैसे लिंक करते हैं। दोस्तों पहले Google Pay ऐप को ओपन कीजिए। ओपन होने के बाद ऊपर प्रोफाइल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। देन यहाँ पे पेमेंट मेथड में जो बैंक लिंक है वहाँ पे पेमेंट पेमेंट मेथड में यहाँ पे Rupay Credit Card का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। Then credit card credit card को यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए। यहाँ पे जो भी आपका क्रेडिट कार्ड है उसी कार्ड को सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद ऑटोमेटिक कार्ड लिंक हो जाएगा। अगर आप पहले से ही यूपीआई पिन क्रिएट कर चुके हैं तो यहाँ पे दूसरी बार पिन क्रिएट करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट यहाँ पे लिंक हो जाएगा। दोस्तों अगर यहाँ पे कोई भी लिंक करने का ऑप्शन नहीं आ नहीं आ रहा है तो आप प्ले स्टोर जाके आपको अपडेट कीजिए। अपडेट करने के बाद ऑप्शन शो हो जाएगा। दोस्तों इस तरह आप तीनों ऐप में क्रेडिट कार्ड को लिंक कर सकते हैं, Rupay Credit Card को। तो ये वीडियो कैसा लगा अपने कमेंट पे बताइए एंड अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.